गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसी हो आप सभी? आशा करती हूँ आप सभी ठीक होंगे। ये देखिए कितने प्यारे प्यारे फूल खिले हुए हैं और आज है मंडे और सावन का पहला सोमवार है तो हम मंदिर जाएँगे। मंदिर जाएँगे तो इन फूलों को ले जाएँगे। और देखिए मेरे हस्बैंड फ्रूट लेकर आए थे। पापा जी को ये आम और केले बहुत ही ज़्यादा पसंद हैं तो वो फ्रूट में इनको ही मंगाते हैं और इनके लिए भी लेकर आए थे। और वैसे भी ना आज हमारा फर्स्ट भी था मंडे का, तो हम भी खा लेंगे और पापा जी भी खा लेंगे। और ये देखिए केले भी इतने अच्छे लेकर आए थे, बड़े-बड़े केले थे। और यहाँ मैं बना रही हूँ चाय, तो सुबह की चाय हम पीने के बाद हम घर के काम स्टार्ट करेंगे। तो देखिए मैं कोई भी व्रत हो उसमें चाय पी लेती हूँ, क्योंकि अगर नहीं पीती हूँ मेरे सिर में दर्द हो जाता है। एक करवा चौथ का व्रत ऐसा है जिसमें मैं चाय नहीं पीती हूँ, वरना सारे व्रत ऐसे हैं जिसमें मैं चाय पी लेती हूँ। तो देखिए मुझे ना माइग्रेन की सी प्रॉब्लम है, अगर मैं ये चाय नहीं पीती हूँ तो मुझे सिर में दर्द हो ही जाएगा और फिर कोई भी चाहे मैं दवाई भी खा लूँ तो वो दर्द ऐसा ही रहता है, बंद नहीं होता है। इसलिए मैं हर व्रत में चाय पी लेती हूँ और चाय पीने के बाद मैं अपने सारे काम कर लेती हूँ, फिर आराम से पूजा कर लेती हूँ, सारे काम अच्छी तरह से हो जाते हैं। और ये देखिए आज मैंने साड़ी पहनी थी, साड़ी पहनने के बाद चूड़ी निकाली है, चूड़ी निकालने के बाद देखिए मैंने ये सारी चीज़ें पहन ली हैं। और देखिए ना जब साड़ी पहनते हैं तो हम ना चूड़ी उसकी मैचिंग की पहनते हैं तो अच्छा लगता है। तो मैंने ये सारी चीज़ें निकाली हैं, फिर रखी हैं। तो देखिए कुछ चूड़ी मेरी पिछली साल की रखी हुई थी, तो सभी कह रहे थे सावन के महीने में न्यू चूड़ी भी लेना चाहिए क्योंकि शगुन में आती हैं सारी चीज़ें। और हम लेडीज़ों के लिए सावन का जो महीना होता है बहुत ही ख़ास होता है और हमें ये चीज़ जो ना बहुत अच्छी लगती है कि सावन के महीने में सभी अपने मायके जाते हैं, झूला झूलते हैं और हरी हरी चीज़ें पहनते हैं, बहुत ही अच्छा लगता है। तो आज फर्स्ट डे था और मैंने ये साड़ी पहनी है और मुझे बहुत ही अच्छा लग रहा है, लेकिन ना गर्मी बहुत ज़्यादा लग रही थी क्योंकि आज ना बहुत ही ज़्यादा गर्मी थी। तो पहले मैं मंदिर गई थी, मंदिर जाने के बाद में फिर मैं घर आई हूँ। घर आने के बाद में मैं पूजा कर रही हूँ तो मुझे काफ़ी टाइम लगा था। और देखिए पूजा करने के बाद मैं फिर मैं सारी चीज़ें करके ही यहाँ से हटती हूँ। मेरे हस्बैंड वैसे मॉर्निंग में सभी पूजा करके चले जाते हैं, बच्चे भी पूजा करके जाते हैं, मेरे हस्बैंड भी पूजा करके चले जाते हैं। फिर उसके बाद मैंने अपनी सारी तैयारी की थी, फिर मैंने अपनी पूजा की थी। देखिए थोड़ा तो टाइम लगता है और फिर हम कोई न्यू चीज़ करते हैं तो उसमें टाइम लगता है क्योंकि हम डेली वियर में सूट ही पहनते हैं। और फिर आज मैंने साड़ी पहनी थी तो पूजा करने के बाद मैंने पापा जी का आशीर्वाद लिया। पापा जी से आशीर्वाद लेने के बाद में मैंने उनसे पूछा कि पापा जी आप क्या खाओगे, पापा जी कह रहे थे कुछ भी बना लेना, मैं सारी चीज़ें खा लूँगा। तो मैं कह रही थी मैं आज आलू के पराठे बना दूँ, बच्चे भी खा लेंगे, आप भी खा लेना। तो कह रहे थे हाँ खा लूँगा। वैसे पापा जी आलू के पराठे खा लेते हैं, उन्हें पसंद है। तो वैसे भी ना मैं सारी चीज़ें पूछ कर ही बनाती हूँ, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं पापा जी नहीं खाते हैं, हमारे बच्चे खा लेते हैं, तो वो ही हो जाता है। देखिए वैसे इनकी तबीयत ख़राब है, अगर इनसे पूछ के बना लूँगी तो पापा जी खा भी लेंगे। तो मेरी यही कोशिश रहती है कि मैं सबकी पसंद का खाना बना सकूँ और सबको प्यार से खिला सकूँ। देखिए मुझे अपनी पसंद का कोई भी ध्यान नहीं है, क्या चीज़ें मैं पसंद करती थी क्या नहीं करती हूँ। अब वो सारी चीज़ें भूल कर मैं अपनी फैमिली की पसंद की चीज़ों में ही लग गई हूँ। उनकी पसंद का खाना बनाती हूँ, उन्हें जो पसंद होता है मैं सारी चीज़ें करती हूँ। और देखिए यही मेरी कोशिश रहती है कि मैं अपनी फैमिली को अच्छे से अच्छा खाना खिला सकूँ, अच्छे से अच्छे रख सकूँ। तो देखिए वही चीज़ है। देखिए मैं आज मैं बच्चों के लिए आलू के पराठे बना रही थी और ना साड़ी में काम करना थोड़ा मुश्किल होता है। अगर हम रेगुलर में साड़ी पहनते हैं तो काम करना बहुत ही आसान होता है। तो जैसे शादी हुई थी मैं रेगुलर में ही साड़ी पहना करती थी, मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद थी साड़ी पहनना और मैं काम भी बहुत ही अच्छी तरीके से कर लेती थी। लेकिन अब मैं नहीं कर पाती हूँ क्योंकि मेरी हैबिट जो है बिल्कुल ही छूट गई है, अब मुझसे काम नहीं होता है। कुछ तो मैं आटा इस तरीके से मल रही थी क्योंकि जो मैंने बैंगल्स पहन रखी हैं इनमें नग लगे हुए हैं और मुझे लग रहा है जैसे कि ये आटे में ना निकल जाएं, तो मैं बहुत ही सावधानी से आटा मल रही थी। तो देखिए ये मैंने आटा मल लिया है, थोड़ा सा ही मैंने आटा मला है। और ये मैंने चूड़ी जो पहनी है मुझे बहुत ही सुंदर लग रही थी। ये कुछ चूड़ी पिछली साल की हैं और कुछ मैंने न्यू ली है, प्लेन चूड़ी मैंने न्यू ली है और मैंने मिक्स करने के बाद ये चूड़ी पहन ली है, बहुत ही सुंदर लग रहा है। तो देखिए नया नया लुक होता है, बहुत ही प्यारा लगता है। और साड़ी तो मेरी शादी की है और ये साड़ी मेरी ही पसंद की है। मायके से जो कपड़े लाते हैं वो मैं लेकर आई थी। ये ग्रीन कलर की साड़ी मुझे बहुत ही अच्छी लग रही थी तो ये मैं लेकर आई थी और ये सभी को ना पसंद आती है। और जयपुरी ये साड़ी है और जब हम पहनते हैं बहुत ही प्यारा लगता है और डेली वियर में आप इसे पहन सकते हो, बहुत ही अच्छा लुक देती है और बहुत ही प्यारी लगती है। और देखिए आज मैंने नेल पेंट भी ग्रीन लगाया है और मैं एक हाथ पर ही नेल पेंट लगाती हूँ, दोनों हाथों पर कभी नहीं लगाती हूँ, मुझे शौक़ नहीं है। और ये मैंने देखिए रिंग भी ग्रीन कलर के नक्की ही पहनी है। सारी चीज़ें मेरी मैचिंग मैचिंग ही हो रही हैं। और मेरा बेटा कह रहा है मम्मी आप जल्दी से पराठा बना दीजिए, उसे भूख लग रही थी और वो कुकर का जो ढक्कन होता है उसे खोल रहे हैं और कह रहे हैं आज मम्मी मैं इसे खोलूँगा, क्योंकि वो एक साथ नीचे जाता है ना, तो वो इसलिए कह रहे थे कि बच्चों को ऐसी चीज़ें अच्छी लगती हैं और हम भी बच्चों के साथ मस्ती कर लेते हैं। मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है बच्चों के साथ मस्ती करना। तो टाइम कब तेज़ी से निकल जाता है पता ही नहीं चलता है। मुझे ये लगता है कल परसों की बात है, मेरे बच्चे जब छोटे-छोटे थे मैं इन्हें खिलाती थी।
अब लगता है कब मेरे बच्चे टेन ईयर के हो गए, पता ही नहीं चला। तो देखिए, मेरा जो बड़ा बेटा है वो टेन ईयर का हो गया है, छोटा बेटा मेरा सेवन ईयर का हो गया है और पता ही नहीं चलता है कि ये टाइम कब निकल गया। अब मैं इस जो टाइम को, जो आने वाला टाइम है, उसे अच्छी तरह से जीना चाहती हूँ। एक एक दिन को अपने बच्चे के साथ, अपनी फैमिली के साथ एंजॉय करना चाहती हूँ। यही मेरा रूटीन है। तो देखिए, मुझे बार बार पापा जी को भी देखना होता है। पापा जी की ना तबीयत ख़राब है तो वो उठ के चलते हैं तो मैं उन्हें देखती हूँ। तो फिर उसके बाद मैंने पराठे बनाए थे, मैं पराठे की क्लिक नहीं ले पाई थी और ये शाम का रूटीन है। तो देखिए, शाम को मैं नारियल लाई थी, मुझे नारियल बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है तो मैंने ये अभी नारियल निकाला है। निकालने के बाद एक बाउल में रख दिया है। सबसे पहले मैं कान्हा जी के लिए भोग लगाऊँगी। क्योंकि हमारा फास्ट है, नारियल खा लेंगे थोड़ा सा और मैं लौकी की खीर बना रही हूँ। और मैंने पापा जी से पूछा था कि आप क्या खाओगे तो पापा जी कह रहे थे लौकी की सब्ज़ी बना लेना। तो मैं लौकी भी लेकर आई थी पापा जी के लिए, सब्ज़ी के लिए और मैं खीर भी बना रही हूँ अपने लिए। मैं खीर बनाऊँगी लौकी की, क्योंकि आज मंडे का फास्ट है, हम कुछ भी अन्य नहीं खाएँगे। हम फ्रूट खा लेंगे और ये लौकी की खीर खा लेंगे। तो उसकी मैं सारी तैयारी कर रही हूँ। तो देखिए सब्ज़ी मेरी बन गई है तो और मुझे बच्चों के लिए और पापा जी के लिए मैं बनाऊँगी खाना। तो देखिए हमारा ही फास्ट था, मेरे हस्बैंड का और मेरा फास्ट था और उनके लिए मैं खाना बना दूँगी। तो यहाँ मैं लौकी की जो सब्ज़ी बनाई है उसे मैंने कढ़ाई में कर लिया है, क्योंकि इसमें थोड़ा सा पानी था। जो पापा जी सब्ज़ी खाते हैं, थोड़ी सी गाढ़ी खाते हैं, तो मैं इसमें ही अच्छी तरह से उसे बॉईल कर लूँगी। जब बॉईल कर लूँगी तो और अच्छी तरह से ये पक जाएगी और इसका जो टेस्ट है बहुत ही अच्छा लगेगा। जब हम कढ़ाई में सब्ज़ी बनाते हैं बहुत ही अच्छी बनती है। तो आज मैंने कुकर में सब्ज़ी बनाई थी, जल्दी बन गई है, लेकिन उसका जो टेस्ट है इतना अच्छा नहीं लगेगा, इसलिए मैंने ये कढ़ाई में कर ली है और इसका जो टेस्ट है बहुत ही अच्छा लगेगा। और ये जो नारियल है इसका मैं सबसे पहले कान्हा जी के लिए भोग लगाऊँगी। तो देखिए इस तरह से हमारे यहाँ पहला जो भोग लगता है वो भगवान जी को लगता है, उसके बाद में फिर पापा जी खा लेते हैं। तो देखिए मैंने पहले उनका ही खाना बनाया है, फिर मैं अपना व्रत वाला बनाऊँगी, क्योंकि अगर पापा जी जल्दी खाना खा लेते हैं तो दवाई भी जल्दी खा लेते हैं और बच्चों को भी जल्दी भूख लगती है। तो मेरी वही कोशिश रहती है शाम को मैं जल्दी से जल्दी खाना बना सकूँ। लेकिन पानी का जो टाइम होता है छः बजे का होता है, उससे पहले मैं कुछ भी नहीं कर सकती, चाह के भी कुछ भी नहीं कर सकती। छः बजे जब पानी आता है उसके बाद मैं किचन में आ जाती हूँ और अपने खाने की सारी तैयारी स्टार्ट कर देती हूँ। उसी बीच मुझे सभी का खाना बनाना होता है, व्रत का अलग बनाती हूँ। पहले मैं बनाती हूँ जिनका व्रत नहीं होता है, उसके बाद किचन साफ़ करके मैं अपना व्रत वाला खाना बनाती हूँ। और ये देखिए मैंने पापा जी की सब्ज़ी बनाकर रेडी कर दी है।
और अपनी जो लौकी है वो भी बॉईल कर ली है। अपने लिए मुझे खीर बनानी थी और ये देखिए मैंने अपनी लौकी की खीर बना ली है। इस तरह हम व्रत में खाना खाते हैं। आई थिंक आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई लाइक एंड शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।